नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस कलयुग के दौर में इंसान इंसान का नहीं रहा। भगवान के दिए इस अनमोल शरीर का किसी को यह नहीं इजाजत है कि वो किसी को जिंदगी को ही इस दुनिया से हटा दे। दोस्तों, सुनैना की शादी नमन के साथ एक औरत के रूप में हुई थी, लेकिन जब राजकुमारी को यह बात मालूम चली कि सुनैना एक किन्नर है, तब राजकुमारी किसी भी तरह सुनैना को अपने बेटे से दूर करना चाहती है। सुनैना के साथ गलत व्यवहार कर उसे मजबूर कर रही हैं अपने बेटे नमन से दूर होने के लिए। दोस्तों, नमन सुनैना से बहुत प्यारा करता है। अगर नमन से बिना किसी वजह के सुनैना को घर से बाहर निकाल दिया जाएगा तो वो सुनैना को नहीं जाने देगा। इसीलिए सुनैना को राजकुमारी ने मजबूर किया कि वो खुद ही इतनी गलतियां करें कि नमन उसका हाथ खुद ही पकड़कर घर से बाहर कर दे। लेकिन उसकी ये कोशिश कभी नहीं पूरी होने वाली थी, इसीलिए आज राजकुमारी ये काम खुद से ही करने के लिए एक साजिश रची। नमन के कमरे में मौजूद सुनैना को रात के अंधेरे में उस पर हमला कर उसे इस दुनिया से ही हटा दिया जाए। दोस्तों, नमन और सुनैना रोजाना की तरह रात में सोने के लिए अपने कमरे में जाते हैं। वहां पहले से मौजूद राजकुमारी इंतजार कर रही होती है दोनों के सोने का। कुछ समय के बाद राजकुमारी सुनैना पर जोरदार हमला करती है। सुनैना का नींद अचानक खुल जाता है। नींद खुलने के बाद सुनैना के बायां बाजू से खून निकल रहा होता है। सुनैना के शरीर से पूरा चादर लटपट हो जाता है। नमन की नींद खुलती है। सुनैना की हालत को देख वो बहुत परेशान हो जाता है। जल्दी जल्दी से सुनैना को अपने साथ अस्पताल ले जाता है। सुनैना की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी होती है। सुनैना की स्थिति देख डॉक्टर का कहना था, इन पर किसी ने हमला किया था इस दुनिया से हमेशा के लिए इन्हें हटाने के लिए। दोस्तों, नमन के मन में यह सवाल आने लगा था, आखिर उसके घर में सुनैना को इस दुनिया से हटाने के लिए कौन लगा हुआ है। दोस्तों, नमन अपने कमरे में देखता है, राजकुमारी का पायल गिरा होता है। अपनी माँ के सामान को पाकर नमन को शक होने लगा, उसकी माँ ही है जो सुनैना को नहीं देखना चाहती है। दोस्तों, सुनैना के होश आने के बाद सारी सच्चाई राजकुमारी की वो नमन से बता देती है। अब नमन को किसी दो में से एक को चुनना था, या तो उसकी माँ जो उसे जन्म दी है, एक उसकी पत्नी जिसके साथ रहने का वो कसम खाया है। दोस्तों, आपके अनुसार नमन को किसे चुनना चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।